में आपका स्वागत है आज हम गल्डोब बनाएंगे इसके लिए मैंने डेट मीटर कपड़ा लिया है यह रेवन फैब्रिक है तो इसको रखने का तरीका क्या है कि हम इसको फोर फोल्ड में रखते हैं लेकिन इसमें डिजाइन है तो पहले मैं इसको डबल फोल्ड में गल्री सिर्फेर लिए है उसी रिसाब से अब हम सिसका लेते हैं को तो यह अपन निशान लगाऊंगे मैं उपर कंदे का जो निशान होता है वाँ साड़ेश हैंच पर लेंगे और धाइंच पर मैं लगांगे इसके गले का निशान इसी तरीके से उपर से नीचे शोल्डर कर निशान भी हम शाड़े छैंज का लेंगे इस तरीके से ब्रेस्ट कर निशान लगाएंगे वह क्या होता है कि जितनी हमारी ब्रेस्ट है जैसे कि हमारी 32 है तो उसको फोर से डिवाइड करेंगे और उसमें टू इंच प्लस कर देंगे मार्जिन के लिए तो यह तैन इंच ह हो गया हमारा अब हम सेवन इंच पर एक निशान लगाएंगे और उसके नीचे पर एक और निशान लगाएंगे इस तरीके से तो यह हमारा वेस्ट का निशान मार्क होगा तो हमारी वेस्ट है 24 तो उसको 4 से डिवाइड करेंगे तो 6 आ जाएगा और उसमें 2 इंच मार्जिन के लिए एड करेंगे तो हमारा 8 इंच पर निशान लगाएंगे हम इसी तरीके से हिप राउंड है हमारा 34 तो उसको 4 से डि 10.5 इंच हो जाएगा इसको सिधा मिला लेते हैं इस तरीके से गोलाई देते हुए कि इसको हम मिला लेंगे कि अब हम क्या करेंगे इसमें हाफ पे जो हमने उपर ये निशान लगा इसके हाफ मतलब 3.5 पे में निशान लगांगी और यहां से कि इसको गोलाई देंगी अगर आप सीध्य सीध्य गोलाई नहीं देने तो आप एक तरिरील निशान लगा ले और उसको उसके हीसे अब से गोलाई देकर तो हические गोलाई देनी अच्छे से और तुएंड तुएंड हाफ पिंच पर ही धर से लगा निशान लगांगे एक एक बोक्सा बना लेंगे हम इस तरीके से अब इसको गोलाई देते हूं मिला लेंगे तो हमारा बैक साइड का गला बन जाएगा इस तरीके से अब हम क्या करेंगे शोल्डर पर खाप इंच का एक निशान लगाएंगे इस तरफ नीचे की तरफ और उसको तिर्शा मिला देंगे इस तरीके से अब हम इसकी टोटल लेंगे उपर से नीचे तक मैं इसकी रखोंगे 25 इंच आप अपने हिसाब से ले सकते हैं और वान इंच की उस पर गोलाई दोंगे नीचे की ताप यह जो गोलाई दी है ना मैंने वान इंच पर है अब हम इसको काट लेते हैं तो यह मैंने काट लिया है अब दोनों पीसीज को अलग अलग कर लेंगे हम इस तरीके से और क्या करेंगे कि जो अगला पार्ट है उसको रखकर उसको गले पर निशान लगाएंगे तो यह मैं 5 इंच लूँगे क्योंकि वो थोड़ा डीप होता ह आगे वाला गला और इसको इस तरीके से मिला के इसमें गोलाई दे देंगे हम अगर आप हातों से गोलाई नहीं दे पाते तो कोई गोल चीज रखकर भी आसानी से गोलाई दे सकते हैं इस तरीके से अब इसको काट लेंगे अब हम शोल्डर पर निशान लगाएंगे एक इंच से थोड़ा कम मतलब क्वार्टर इंच पर एक निशान लगाएंगे और इसको गोलाई देते हुए मिला लेंगे इस तरीके से मिला लेंगे इसको अब इसको काट लेते हैं तो यह मैंने काट लिया है अब हम इसकी स्लीज तैयार करेंगे स्लीज के लिए मैंने 17 इंच लंबा और 17 इंच चोड़ा कपड़ा लिया है यह फ्लावर्स की वज़े से मैंने अलग लग लिया है लेकिन दोनों बाजू का हम एक साथ भी ले सकते थे 34 इंच इंच इंटू 17 इंच तो हमारा 17 इंच तैयार करना है तो उतना ही लिया है मैंने और इस तरह तरप से 8 इंच जो कंदे का निशान शोल्डर का निशान है वह मैं एट इंच इसकी चोड़ाई लोंगे अब क्या करना इधर से धा इंच पर एक निशान लगाएंगे और इस निशान के नीचे पांच इंच पर फाइव इंच पर एक निशान लगाएंगे इस तरीके से अब क्या करेंगे इसको और यंच पर एक और निशान लगाएंगे और सिधा मिला देंगे मतलब गहराई में तर निशान लगाएंगे वैसे आप अपनी बाजू के हिसाप से इसको कम ज्यादsource कर सकते हैं इस तरीके से इसको मिला देंगे कि अब इसको सीधा भी को निशान लगा लेंगे हम जहां से हमने मोड़ा था वहां से वहां तक इस तरीके से कि अब क्या करना है कि उपर गोलाई देती नहीं हमें इस तरीके से गुमाते हुए गोल कर लेंगे अब हम इसमें मार्जिन का जो एक्स्ट्रा मार्जिन का निशान है वो लगा लेते हैं यहां पर हम थोड़ा कम रखेंगे यहां पर सलवटे पढ़ जाती है तो थोड़ा कमी सिलाई देंगे आपर से जादा नहीं देंगे नहीं तो जीव सी सलवटे पढ़ जाती है यहां पर क्वाटर इंच पर मतलब एक इंच से थोड़ा कम निशान लगाएंगे और उसको इस तरीके से यहां से जहां पर हमने उसको सिलाई के लिए निशान लगा ने वहां से शुरू करेंगे और इस तरीके से गोल घुमाते हो इसको मिला देंगे अब इसको कट कर लेते हैं वो नीचे से मैं हाफ इंच की थोड़ी राउंड शेप बिते तूंगे इस पर बाजू पर जिससे के देखने में और भी अच्छे लगेगी पहले इसको कट कर लेते हैं इस तरीके से अब इसक करें गiddag अलग करके काटेंगे और यह गुलाइब मैंने दे लिए नगया तो हमारी बाजू तयार है नगया इसके इसकी सिलाइप करेंगो कि तो क्या करेंगे य। उलटा रखेंगे दोनों पीसको और शॉटर से शॉलडर अटैच करके इस तरीके से पकड़ेंगे और शिला लेंगे वहां से इसको हम बाद में अटैज करेंगे मैंने सील लिया है तो जो एक्सटर पट्टीHa juste करेंगे एक्सटर लगा करेंगे और फिर उसको शीद लेंगे तो काट लिते हैं घ्रुद्धा एक्सटर पट्टी बसमान एक्स desen पट्टी है उसको नापकर तरब, चारो तरब तो एक कट लगाने के बाद क्या करना इसको इस तरह के रखना है अंदर की तरब और साइड साइड में एक सिलाय लगा लेनी है उसी गला अच्छे से सुझर बैठ जाएगा सुझ्दर लगे अब इसको एक बार फोल्ड करके अंदर की तरफ या तो आप तुर्पाई कर लीजिए और फिर सिलाई कर लेजिए अपनी अपनी पसंद है अब हम इस पर बाजो अटेच करेंगे इसके सेंटर में निशान लगा लेंगे इस तरीके से मैंने निशान लगा लिया है अब जो हमारा में पार्ट है उसके जहां पर हमने कंदे का जोड़ है वहाँ पर इसको रखेंगे निशान को उल्टा करके और यहां से ही सिलाई शुरू करेंगे सेंटर से पहले एक तरफ कोई सिलाई लगाएंगे नीचे तक इस तरीके से यहां तक और फिर दूसरी तरफ की इस तरीके से तो यह मैंने अटेच कर लिया है तो ये कुछ इस तरीके से दिखे यहां। दोनों मैंने बाजु अटेच कर लिया इसके दोन स्लीव, अब इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे, ऐसे मिलाते हुए, अच्छे से कोना, और इस पर सिलाई लगाएंगे, यहां पर थोड़ी कम सिलाई लगानी है, और जितना हमने मारजन अप्छा था वो सिलाइं लगा लेंगे उतनेल उसी हिसाब साब्ससे आप क्या करेंगे बाजू पर नीचे गोल आए विते तरहींज को टु टाइम्स कमें तरही किसे नीचे वाले गہरे पर भी हम तो लगा लेंगे गोल करते हुए टू फोल्ड करके तो मैंने लगा लिए है तो हमारा टोब लगबग तयार होगा है यह देखे मैंने ना एक डिजाइन वाली स्लाई भी लगाई है तो बाजू भी बड़ी सुंदर बनी है हमारी देखे कुछ इस तरीके से दिखाएं और फिटिंग भी बहुत ही अच्छी बनी है तो आप भी ट्राई कर सकते हैं बड़ाई आसान है बनाना इसको आसानी से आप किसी भी कपड़ी से बना सकते हैं कोटन फैबिक से लेवान से जो भी है तो आपको वीडियो कैसी लगी है मिलते हैं फिर एक नहीं वीडियो साथ तब तक के लिए बाई बाई